नमस्कार दोस्तों, आप सभी को STUDENTS LIFE के यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मैं RaushanRaj आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ 10 ऐसे बिजनेस के बारे में जिसे आप आसानी से कर सकते हैं और इस बिजनेस को करने के लिए आपको किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं है और इसमें जो लागत लगता है वह बहुत ही कम लागत से आप इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं और इस बिजनेस में आपका जो नुकसान है वह बहुत ही कम होने के चांस है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको पता चल सके कि कौन सा बिजनेस आसान है और किस बिजनेस को करने में हम ज़्यादा सफल हो सकते हैं। तो हमारे फ्रेंड्स, जो सबसे पहला बिजनेस है वह है सीसी, जिसे हम दोस्तों साइबर कैफे के नाम से जानते हैं। आज की पूरी दुनिया दोस्तों डिजिटल हो चुका है और हर एक काम डिजिटल की तरह से हो रही है। तो और इसका जो डिमांड है दोस्तों कहीं ना कहीं मार्केट में बहुत ही ज़्यादा है। तो आप इस बिजनेस को करते हैं दोस्तों तो आप अच्छा खासा इनकम आप इसमें कर सकते हैं। एक मेरा जो दोस्त है दोस्तों, इस बिजनेस को कर अच्छा खासा वह इनकम कर रहा है। तो हमारे फ्रेंड्स, इस बिजनेस को सीखने के लिए सबसे पहले तो आपको जानकारी बहुत अच्छी होनी चाहिए। यदि आपकी इसके लिए इसको लेकर जानकारी अच्छी नहीं दोस्तों तो आप इस बिजनेस में सफल नहीं हो सकते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो आप इस बिजनेस को शुरू करने से पहले इसकी जितनी भी जानकारी है उसे आप इकट्ठा कर लीजिए, सीख लीजिए, तब जाकर आप इस बिजनेस को शुरू कीजिए। और जब इस बिजनेस को आप शुरू करेंगे दोस्तों सीख कर, तो यह बिजनेस आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा और इस बिजनेस में आप 100% सफल हो सकते हैं। ठीक है हमारे फ्रेंड्स, जो दूसरा जो बिजनेस है हमारे फ्रेंड्स वह है एफ एफ, जिसे हम दोस्तों फास्ट फूड के नाम से जानते हैं। तो हमारे फ्रेंड्स, फास्ट फूड के लिए भी दोस्तों आपको क्या करना, सीखना, या तो इस यूट्यूब से सीख लीजिए या फिर जहाँ पे फास्ट फूड बन रहा है वहाँ पे जाकर आप सीख लीजिए। और सीखने के बाद यह आप 1 से 6 महीने में लगभग में सीख सकते हैं। और जब आप अच्छी तरह से बनाना फास्ट फूड को जान जाते हैं तो आप खुद का बिजनेस चालू कर सकते हैं और इस बिजनेस से भी अच्छा आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आज के समय में बहुत सारे लोग फास्ट फूड की तरफ जो रुझान है वह बढ़ रहा है, तो इस बिजनेस में जो संभावना है वह बहुत ही अच्छी संभावना है। तीसरा जो बिजनेस है हमारे फ्रेंड्स वह है जीएस, जिसे हम दोस्तों गोलगप्पा स्टॉल कहते हैं। यह बिजनेस दोस्तों आप यूट्यूब से सीख लीजिए और आसपास के जितने भी लोग हैं उसे सबसे पहले क्या कीजिए, वहाँ पे आप इस बिजनेस को चालू कर दीजिए। और उसके बाद जब देखिए कि मेरा जो गोलगप्पा वह बहुत अच्छा बन रहा है, लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, तो आप इस बिजनेस को क्या कीजिए, मार्केट में आप उतार सकते हैं। जहाँ पे छोटा मार्केट है, जहाँ पे अच्छा सा मतलब भीड़ लगता है, आना जाना ज़्यादा हो, वहाँ पे आप इसे शुरुआत कर सकते हैं और इससे भी आप अच्छा खासा इनकम कमा सकते हैं। अगला जो बिजनेस है हमारे फ्रेंड्स चौथा, वह भी है जीएस, जिसे हम दोस्तों ग्रोसरी शॉप के नाम से जानते हैं। हमारे फ्रेंड्स यदि जिसे हम किराना स्टोर कहते हैं। लेकिन दोस्तों इस बिजनेस को करने के लिए सबसे पहले तो आपके पास लगभग में 10 से बीस हज़ार रुपया होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी जो बात है दोस्तों कि यह जो दुकान है आपका मतलब कि सड़क के किनारे होना चाहिए, रोड के किनारे होना चाहिए।
तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है हमारे फ्रेंड्स, वहाँ के आसपास मतलब जहाँ पे आप दुकान खोल रहे हैं उसके आसपास बहुत बड़ा किराना स्टोर नहीं होना चाहिए, ठीक है, तभी जाकर आप इस बिजनेस में सफल हो सकते हैं, वरना फिर आपको इस बिजनेस में थोड़ा सा नीचे रहना पड़ जाएगा। अगला जो बिजनेस है हमारे फ्रेंड्स पांचवा, वह है टी एंड कॉफ़ी स्टोर। तो हमारे फ्रेंड्स इस बिजनेस, यह जो बिजनेस है बहुत ही आसान बिजनेस है और इस बिजनेस को आप मतलब कि कुछ बातों को ध्यान में रखें, जैसे कि आप इस बिजनेस को किसी मॉल के सामने या फिर सिनेमा हॉल के सामने या फिर कोई बहुत बड़ा शोरूम है किसी चीज़ को वहाँ पे, या फिर कोई बहुत बड़ा ऑफिस है या फिर कॉलेज है, वहाँ पे आप इस बिजनेस को चालू करते हैं तो आपको कहीं ना कहीं अच्छा खासा इनकम इसमें होती है। तो मतलब दोस्तों बिजनेस करने से पहले आप इन बातों को ध्यान रखें कि कौन सा बिजनेस कहाँ पे चलने वाली है, तो आपको अच्छा खासा इनकम होगा। यदि आप बिना किसी सोचे समझे को बिजनेस को चालू कर देते हैं मतलब, तो फिर आपका बिजनेस कहीं ना कहीं लॉस में हो जाएगी और आपका फिर जो नुकसान है वो आपको खुद झेलना पड़ सकता है। हमारे फ्रेंड्स अगला जो बिजनेस है वह है बीएस, जिसे हम दोस्तों बुक सेलर के भी नाम से जानते हैं। तो हमारे फ्रेंड्स आज के समय में पढ़ने वाले की जो संख्या है वह बहुत धीरे धीरे बढ़ रही है और हर एक लोग कहीं ना कहीं पढ़ाई पे बहुत ध्यान दे रहे हैं। तो जब ध्यान दे रहे हैं पढ़ाई पे दोस्तों, तो उसके लिए कहीं ना कहीं बुक की जरूरत होती है। यदि आप बुक सेलर की दुकान खोलते हैं हमारे फ्रेंड्स, तो आप इसमें भी अच्छा खासा इनकम कर सकते हैं। अगला जो बात है हमारे फ्रेंड्स, अगला जो बिजनेस का नाम है वह है सी डब्ल्यू, जिसे हम दोस्तों कार वॉशिंग कहते हैं, ठीक है। यदि हमारे फ्रेंड्स आप कार वॉशिंग के बिजनेस करते हैं दोस्तों, तो आपको इसके लिए किसी चीज़ की जरूरत नहीं होती है, किसी को टेक्निकल जरूरत नहीं है दोस्तों, किसी को डिग्री की जरूरत नहीं होती है, कोई एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं होती है। आप अच्छा सा सिर्फ कार को धोना जान जाइए, मतलब वह तो कर लीजिएगा दोस्तों, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसके लिए दोस्तों आपको कम से कम लगभग पचास से साठ हज़ार रुपये की जरूरत पड़ती है। तो आप इस बिजनेस को कहीं भी खोल सकते हैं दोस्तों, यह बिजनेस आपको बहुत अच्छी चलेगी, क्योंकि दोस्तों आने वाले समय में भारत के प्रत्येक घर में एक गाड़ी जरूर होगी, तो इसमें जो संभावना है दोस्तों वह बहुत ज़्यादा है। आप इस बिजनेस को आसानी से कर सकते हैं। अगला जो बिजनेस है हमारे फ्रेंड्स, जिसे हम नाम दिए एल एस, ठीक है, जिसका जो नाम है दोस्तों एल एस, इसका मतलब होता है दोस्तों लॉन्ड्री, लॉन्ड्री सर्विस, ठीक है, लॉन्ड्री सर्विस। हमारे फ्रेंड्स आज के समय में बहुत सारे लोग हैं जो कपड़े के तो खींच लेते हैं या फिर उसे साफ कर लेते हैं, लेकिन जब उसे प्रेस करने की बारी आती है तो वह कहीं ना कहीं लॉन्ड्री के पास जाते हैं। यदि हमारे फ्रेंड्स आप इस बिजनेस को खुद से नहीं करना चाहते, ठीक है, तो आप दो तीन लोगों को रख लीजिए और उन्हीं से प्रेस करवाइए और फिर इस क्या कीजिए, इस बिजनेस को आगे बढ़ाइए। तो यह बिजनेस भी दोस्तों आपके लिए बहुत ही आसान बिजनेस है, आप इस बिजनेस को बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। अगला जो बिजनेस है हमारे फ्रेंड्स उसका नाम है एफ एफ, जिसे हम दोस्तों फिश फार्मिंग के नाम से जानते हैं। हमारे फ्रेंड्स आज के समय में सरकार इसके लिए बहुत सी सब्सिडी भी दे रही है और इसे सिखाया भी जा रहा है कि यह बिजनेस को किस प्रकार किया जा सकता है। यदि हमारे फ्रेंड्स आप वहाँ नहीं जा सकते हैं तो आप इसके लिए यूट्यूब पे सीख सकते हैं दोस्तों, और इसकी तरह जितनी अच्छी तरह से सीख लीजिए। उसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण बात होती है दोस्तों फिश फार्मिंग में, वह यह है कि आपके पास ज़मीन होना बहुत ज़रूरी है। वह भी गड्ढा या फिर आपके पास एक तालाब होना चाहिए जिसमें आप मछली को क्या कर सके, अच्छी तरह से पाल सके, ठीक है। और यह बिजनेस आपके लिए बहुत ही बहुत ही बढ़िया बिजनेस है दोस्तों और इसमें आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। लास्ट जो बिजनेस हम बता रहे हैं दोस्तों वह है व्हीकल वॉशिंग, ठीक है। व्हीकल वॉशिंग का मतलब ही दोस्तों दोस्तों क्या स्कूटर के साफ करना या फिर जो भी आपका भी उसकी साफ सफाई करना या जो गाड़ी किसी प्रकार का गाड़ी है उसे आप साफ सफाई कर सकते हैं। तो यह बिजनेस दोस्तों लगभग में उतना ही बिजनेस साठ से सत्तर हज़ार रुपये में चालू हो जाती है और इस बिजनेस से आप अच्छा खासा इनकम कमा सकते हैं। तो इन सभी बिजनेसों को दोस्तों यदि आप कंपेरिजन करें, जो भी बिजनेस आपको अच्छा लगे उस बिजनेस को जरूर कीजिए और क्योंकि आने वाले समय में दोस्तों बिजनेस बहुत बड़ा होने वाली है, ठीक है। और इसका जो डिमांड है दोस्तों कहीं ना कहीं धीरे धीरे बहुत बढ़ रही है। तो इस बिजनेस को कर सकते हैं दोस्तों, तो आप अच्छा खासा आपके पॉकेट में इनकम होगी और आपका जो स्तर है दोस्तों वह थोड़ा सा ऊपर होगा, ठीक है। तो हमारे फ्रेंड्स आप इस बिजनेस को ज़रूर कीजिए और यदि आपको किसी प्रकार का प्रश्न है हमारे फ्रेंड्स तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और जिससे कि उस प्रश्न को हम रिप्लाई करेंगे। यदि आप students life के यूट्यूब चैनल पर पहले बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। और इस वीडियो को पसंद आ रहा है दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, comment कीजिएगा, अपने दोस्तों को पास share जरूर कीजिएगा। Best of luck.